दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम आपको जानकारी देंगे 9 मार्च 2021 आज के लव राशिफल की। आज आपकी लव लाइफ, आज आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, इसके बारे में जानकारी देंगे। आज के लव राशिफल की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि हमारा लव राशिफल चंद्र राशि के आधार पर होता है, कुंडली वाली राशि के आधार पर होता है। उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आपका लव राशिफल बताना। आज दिन मंगलवार है। आज चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे। मकर राशि में गोचर रहेगा चंद्रमा का। चंद्रमा शनि के साथ में युति बना करके विष दोष बनाएंगे, विष योग बनाएंगे। गजकेसरी योग की स्थिति भी रहेगी, लेकिन बहुत हद तक जो फल मिलेगा वो विष योग का बनेगा। तो विष योग जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है, आपके लिए अपमानकारक होता है, आपके लिए नुकसानदायक होता है, मानसिक अशांति को दर्शाता है और बहुत सारी परेशानियों को दर्शाता है। बहुत सारी स्थितियां जो आपकी आज खराब होने वाली हैं, कुछ हद तक आपके लिए ब्रेकअप की स्थिति भी बना देती है। तो किस राशि के लिए क्या होने वाला है, किस राशि के लिए स्थिति नॉर्मल है, किस राशि के लिए क्या स्थिति बनेगी, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। राशिफल की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले राशियों के क्रम में मेष राशि की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी लव राशिफल में किसी भी प्रकार की आपको प्रॉब्लम बताई जाती है, कोई भी प्रॉब्लम मैं बताता हूं, तो उस प्रॉब्लम के समाधान हेतु, उस प्रॉब्लम को सम, समाप्त करने के लिए या उस प्रॉब्लम को टालने के लिए आप हमारे दैनिक लव टिप्स किया कीजिए। उपाय के रूप में आप रोजाना एक उपाय आपको मिलता है, तो आप किसी भी राशि के हैं, आप उस उपाय को जरूर किया कीजिए। और उसके लिए आप हमारे लव टिप्स के वीडियो देख सकते हैं। आपको लव राशिफल, लव राशिफल से पूर्व ही आपको वीडियो मिल जाता है। दोस्तों कल आपको लव राशिफल भी नहीं मिला और लव टिप्स का वीडियो भी नहीं मिला, उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। कुछ कारण हो जाते हैं, स्वास्थ्य में कुछ प्रॉब्लम हो गई, उस वजह से भी हम आपको वीडियो नहीं दे पाए। तो आज स्वास्थ्य ठीक है और आज हम आपको लव राशिफल प्रदान कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि किस प्रकार से आपका आज का दिन रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि वालों की। मेष राशि वालों, आज आपका मन काफ़ी अशांत रहेगा। आज अगर आप सिंगल हैं तो आपको बहुत ज़्यादा मानसिक अशांति हो सकती है। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो आज का दिन अच्छा नहीं है। आज किसी को प्रपोज करने से आपका अपमान हो सकता है।
आज देखा जाए तो अपने कार्य क्षेत्र में यानी कि अपने ऑफिस इत्यादि में भी किसी को प्रपोज नहीं करना चाहिए आपको, या किसी पर भी ध्यान ऐसा नहीं देना चाहिए। किसी को ज़्यादा रोक टोक नहीं करना चाहिए, किसी पर ज़्यादा अपना अधिकार नहीं जमाना चाहिए। बनी बनाई दोस्ती भी बिगड़ सकती है आज के दिन। आज के दिन अगर किसी को प्रपोज करते हैं तो हो सकता है जो आज आपका आज तक अच्छा दोस्त था, आपके साथ में बहुत अच्छी तरीके से बातचीत करता था, वो व्यक्ति भी आपको इग्नोर करने लगे, ये स्थिति बन सकती है। अगर रिलेशनशिप की बात करते हैं तो रिलेशनशिप में आपके लिए स्थितियां तो यही बनती हैं कि आज के दिन आपके पार्टनर आपसे नाराज़ हो जाएंगे। आज आपके पार्टनर आपको रुला भी सकते हैं। आज आपके पार्टनर आपका अपमान भी कर सकते हैं या पुरानी बातों को कहीं ना कहीं ऐसा दर्शाएंगे जिससे आपको बेइज्जती सी, अपमान जैसा महसूस हो, आपके स्वाभिमान को ठेस पहुंच सकती है। आज आप बार-बार मैसेज करेंगे तो आपके पार्टनर आपको इग्नोर करने की कोशिश कर सकते हैं। कहीं ना कहीं आप अपने स्वाभिमान को ठेस पहुंचाएंगे, अपने स्वाभिमान को दाव पे लगाएंगे अगर आप बार-बार मैसेज करते रहे और उधर से रिप्लाई नहीं आया तो। उसके साथ साथ मैरिड लाइफ में मतभेद की स्थिति बन सकती है। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम भी कहीं ना कहीं परेशान कर सकती है। मैरिड लाइफ में आज का दिन अच्छा नहीं है, खास करके अगर आप अधिकारी हैं या आपकी वाइफ या आपके हस्बैंड अधिकारी हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा नहीं रहने वाला है। दोस्तों, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थितियां कहीं ना कहीं ज़्यादा खराब नहीं हो पाएंगी, लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में भी अपनी वाणी पर बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखें। कोई भी बातचीत ऐसी ना करें जिससे कि आपके पार्टनर आपको कुछ ऐसा बोल दें जिससे आपको भी बुरा लग जाए। बात कर लेते हैं दोस्तों वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों, आज चंद्रमा आपकी राशि से नवम भाव में रहेगा। आज देखा जाए तो आपके लिए बहुत अच्छे चांस बनते हैं कि आज किसी को प्रपोज कर दें, आप सिंगल हैं, किसी को प्रपोज कर दें तो आपकी प्रपोजल को एक्सेप्ट कर ले। लेकिन अगर आप मैरिज के लिए तैयार हैं तब आपके प्रपोजल को एक्सेप्ट किया जाएगा, अन्यथा नहीं। अगर आप ऐसे ही किसी को केवल और केवल टाइम पास के लिए प्रपोज करते हैं और उस व्यक्ति से आप ये चाहते हैं कि वो व्यक्ति आप मुंह पर उनके बोल भी दें कि वो आप उन्हें केवल और केवल ऐसे ही प्यार करेंगे, कुछ स्थितियां ऐसी होती हैं जिसमें लोग स्पष्ट बोल देते हैं, तो स्पष्ट बोलना होता तो अच्छा है क्योंकि कम से कम धोखे में तो नहीं रखा उसने आपको। लेकिन यहीं पर स्थिति ये बन जाती है कि आपके लिए जो व्यक्ति आपके प्यार को एक्सेप्ट करेगा वो आज के दिन मैरिज की बात जरूर करेगा। यहाँ पर देखा जाए तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में प्रॉब्लम बन सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके द्वारा कोई ऐसी परेशानी उत्पन्न हो सकती है, आपके द्वारा कोई ऐसा किया कार्य जो बीते समय में आपने किया था वो आज परेशानी उत्पन्न कर सकता है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में।
मैरिड लाइफ में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती हैं, लेकिन फिर भी नॉर्मल रहेगी स्थिति। दोस्तों, बात करते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, चंद्रमा अष्टमस्थ रहेगा। आज आपका मन बहुत अशांत रहेगा। आज एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में ब्रेकअप भी हो सकता है। आज आपको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में पार्टनर नाराज होकर के गुस्से में ब्लॉक भी कर सकता है। आज के दिन सिंगल हैं तो किसी को प्रपोज ना करें। आपके लिए ऐसी स्थिति बनती है कि आज आपके पार्टनर आपकी बहुत ज़्यादा परीक्षा लेने की भी कोशिश करेंगे। आज मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी की स्थिति ज़्यादातर परेशान कर सकती है और शक की स्थिति भी बहुत ज़्यादा परेशान कर सकती है। आज आपको क्या करने से बचना चाहिए, इस चीज़ का विशेष ख्याल रखें कि आज ज़्यादा किसी चीज़ पर छानबीन करने से बचना चाहिए। रिलेशनशिप में अपने पार्टनर पर ज़्यादा शक करके उसके कैरेक्टर को ज़्यादा जांचना परखना नहीं चाहिए। अगर ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ में दोनों तरह से परेशानी बन सकती है। दोस्तों, बात करते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, आपकी राशि से सप्तम भाव में रहेगा चंद्रमा और सप्तमस्थ चंद्रमा की स्थिति आपकी मैरिड लाइफ में काफ़ी हद तक परेशानी उत्पन्न कर सकती है। शनि के साथ में है, नाराजगी बढ़ा सकती है, मतभेद बना सकती है। देखा जाए तो बहुत अच्छी संभावनाएं इस प्रकार से एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के लिए बनेंगी, जिससे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में चल रही परेशानियां दूर हो सकती हैं। आज के दिन अगर रिलेशनशिप में ब्लॉक कर रखे थे बीते समय में, अगर कुछ दिन पहले ही आपको ब्लॉक किया था, आपके पार्टनर आपको छोड़ कर गए थे, तो उनकी वापसी की भी संभावनाएं बनती हैं, लेकिन उनकी वापस आने की स्थिति भी उतनी अच्छी नहीं होगी जिससे कि पूरी तरह से आपको खुशी महसूस हो। बात करते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, आपके लिए कैसी स्थिति रहने वाली है? देखा जाए तो आज का दिन आपके लिए थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम ज़्यादा परेशान करेगा। आज अगर आप किसी को प्रपोज करते हैं तो आपको पता चलेगा कि वो व्यक्ति तो किसी को पहले से ही प्यार करता है, कोई और व्यक्ति है उनकी लाइफ में। वो आपको एक दोस्त बनाना चाहेगा, अगर आप बनना चाहें तो वो दोस्त की स्थिति में आ सकते हैं, लेकिन वो आप पर बहुत ज़्यादा विश्वास, बहुत ज़्यादा लगाव आपसे नहीं रख पाएगा। उसके साथ साथ आपके रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम आज नई क्रिएट होंगी। आज आपकी खुद की गलती की वजह से बहुत ज़्यादा झगड़े, वाद विवाद बन सकते हैं। आज हो सकता है किसी तीसरे की वजह से भी झगड़े उत्पन्न हो सकते हैं, तीसरे की वजह से भी परेशानी उत्पन्न हो सकती है। आज फिजिकल रिलेशन के साथ में कहीं से भी किसी भी स्थिति में ना जाइए। अगर आप किसी के साथ में फिजिकल रिलेशन में जाते हैं, खास करके अगर आप महिला हैं, तो आपके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा बेचैनी और परेशानी लेकर आने वाला होगा। आज के दिन पार्टनर से मुलाकात करते समय बहुत सावधान हो जाइए, कहीं ना कहीं आपके साथ में परेशानी उत्पन्न हो सकती है। किसी प्रकार से आपके साथ में षड्यंत्र इत्यादि भी किया जा सकता है किसी के द्वारा। इसीलिए अगर किसी को प्रपोज करना चाहते हैं, किसी से नई मुलाकात कर रहे हैं, तो आपको बहुत सावधानी से मिलना चाहिए।
एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर की स्थितियां कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत परेशानी भरी रहेंगी, लेकिन शाम होते होते कुछ स्थितियां आपकी सुधरती हुई नजर भी आएंगी। बात कर लेते हैं दोस्तों कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा का गोचर पंचम भाव में रहेगा। आज देखा जाए तो आपके लिए प्रेम संबंध बहुत ही मजबूत होंगे, प्यार बहुत मजबूत होगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे, लेकिन यहाँ पर आपके लिए मन अशांत जरूर रहने वाला है। आज का दिन फिर भी कल से बेहतर होगा, ये स्थिति आप देखेंगे। उसके साथ साथ अगर आपको कल पार्टनर ने गुस्से में ब्लॉक कर रखा है, कल ही ब्लॉक किया है, नाराज़ हो गए थे कल, कुछ गलतियां हो गई थी आपसे जिससे गुस्सा हो गए थे, तो आज वो माफ़ कर देंगे आपको। आज अगर बात करना चाहें तो स्थितियां बहुत ही मजबूत रहेंगी, बहुत अच्छी रहेंगी। बात करते हैं दोस्तों तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा चतुर्थ भाव में रहेगा। आज आपके बहुत ज़्यादा फीलिंग, इमोशनल विचार बहुत उत्पन्न होंगे। आज आपके पार्टनर आपकी कद्र करेंगे, आपकी बात मानेंगे। आज आपको रोने से बचना चाहिए। किसी प्रकार से अगर आपको इमोशनल ज़्यादा होकर के रोना आए तो उन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। आज के दिन आपके पार्टनर से आपको कोई वादा नहीं करना चाहिए, नहीं तो आप उस वादे को निभा नहीं पाएंगे और उस वजह से आगे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती है। देखा जाए तो आज आपके पार्टनर कुछ आपको गिफ्ट इत्यादि भी दे सकते हैं, ये भी स्थिति बनेगी। और आपके लिए कुछ मदद अगर आप चाहते हैं किसी प्रकार से मदद भी कर सकते हैं, ये भी स्थिति बनती हुई नजर आएगी। दोस्तों एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में स्थितियां थोड़ी बहुत प्रॉब्लम भरी हो सकती हैं। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा तृतीय भाव में रहेगा। आज आपका मन अशांत रह सकता है। आज आप पार्टनर को बहुत ज़्यादा मनाएंगे तब भी वो नखरे दिखाएंगे। आज की स्थितियां कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा गुस्सा और चिड़चिड़ापन भी दिलाएंगी। आज देखा जाए तो आपका विचार जो होगा वो मैरिज से रिलेटेड बातें ज़्यादा करेंगे। आज आप हंसी मजाक की बातें करते समय सावधान हो जाइए। हंसी मजाक करते समय आपके पार्टनर आपसे नाराज़ हो सकते हैं, इसलिए ज़्यादा हंसी मजाक की स्थितियों में ना आइए। दाम्पत्य जीवन में भी परेशानी किसी तीसरे की वजह से बन सकती है, ये भी स्थिति आज बनती हुई नजर आएगी। आज आपकी कोई चुगली कर सकता है, ये भी स्थिति हुई नजर आएगी आपको। और या बीते समय आपकी कोई बुराई आपके पार्टनर से किसी ने की है, उसके बारे में आज आपको पता चल सकता है। बात कर लेते हैं दोस्तों धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, आपकी राशि से द्वितीय भाव में चंद्रमा रहेगा। द्वितीयस्थ चंद्रमा का गोचर ये स्थितियां दर्शाता है कि आज आपका बहुत ज़्यादा मन कोमल और बहुत ज़्यादा आप इमोशनल स्वभाव के रहेंगे। आज के दिन आपकी वाणी बहुत ज़्यादा कोमल हो जाएगी। आप जो बोलेंगे वो आपके पार्टनर को बहुत जल्दी समझ में आएगा। आज आपके पार्टनर आपकी बातों की कद्र करेंगे। आज आपसे बात करने में उन्हें अच्छा लगेगा। आज जो आप बोलेंगे वो दिल से निकलेगा आपका।
हर वाक्य दिल से निकलेगा। हाँ, आज आपको बचना चाहिए तो एक चीज़ से कि आज आपका ध्यान पार्टनर पर शक करना, पार्टनर की चीज़ों को ज़्यादातर निकालना, खोद कर निकालना, पुरानी बातों को गड़े मुर्दे उखाड़ना, पुरानी बातों को लेकर के बहस करना, ये स्थिति भी बन सकती है। इस चीज़ से बहुत सावधान होने की आवश्यकता है आपको। मैरिड लाइफ में भी किसी प्रकार से पुरानी बात को मत छेड़िए, नहीं तो परेशानी उत्पन्न हो सकती है। किसी चीज़ को इन्वेस्टिगेशन जैसी या खोजबीन जैसी चीज़ों में ना बदलिए, नहीं तो आपको परेशानी उत्पन्न हो सकती है। आज के दिन अपने पार्टनर की परीक्षा भी मत लीजिए, नहीं तो आज के दिन परीक्षा लेने से परेशानी बहुत हद तक बढ़ सकती है। दोस्तों, बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों, आपकी राशि में ही चंद्रमा का गोचर है। आज आपका मन बहुत अशांत रहेगा। आज आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर के आ, हो सकता है कि आपके पार्टनर आपसे नाराज़ हो जाएं, इस वजह से आपके पार्टनर आज आपको ब्रेकअप कर लें या आपको छोड़कर चले जाएं, आपको ब्लॉक कर दें। इस स्थिति में आप कहीं ना कहीं डिमोटिवेट होकर के आप अकेला सा महसूस करें और आपको परेशानी उत्पन्न हो। आज अपने अंदर कमियां ढूंढेंगे आप और अपने पार्टनर के चरित्र को भी, पार्टनर की बातों को भी याद करेंगे। आज आप बहुत ज़्यादा सेल्फिश हो जाएंगे और इस बात को आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा नोटिस कर रहे होंगे। इस वजह से आपके पार्टनर आपको कुछ ऐसी बातें कह सकते हैं जिससे आप बहुत ज़्यादा बुरा मान जाएं। बातें सच होंगी लेकिन आपके लिए बुरी होंगी। देखा जाए तो आपके लिए एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ सकती हैं, उनको कहीं ना कहीं संभालने की आवश्यकता है। बात कर लेते हैं दोस्तों कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा का गोचर द्वादश भाव में रहेगा। आज आपका मन काफ़ी अशांत रहेगा। विदेश में रहते हैं तो डाइवोर्स जैसी संभावनाएं भी बनती हैं। आज आपके पति या पत्नी आपके मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उत्पन्न कर सकती हैं। आज घर में कलह हो सकता है। आज स्थितियां तो कुछ ऐसी भी बनती हैं कि थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम की वजह से, थर्ड पार्टी की प्रॉब्लम से परेशानी उत्पन्न हो सकती है। आज कोई तीसरा व्यक्ति है जो आपकी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम उत्पन्न करेगा। किसी तीसरे की वजह से आज आपके बहुत ज़्यादा झगड़े हो सकते हैं। देखा जाए दोस्तों, आप अगर सिंगल हैं तो किसी को प्रपोज करने से आज आपको बचना चाहिए, नहीं तो आपकी स्थिति खराब हो सकती है, अपमान हो सकता है और ईगो जैसी समस्याएं आपको बहुत ज़्यादा सता सकती हैं। आज आपको कहीं ना कहीं स्वार्थी या सेल्फिश बोल दिया जाए, जिस वजह से आप परेशान हो जाएं और बहुत ज़्यादा आपको बेचैनी हो इस वजह से। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में भी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत बन सकती है। बात कर लेते हैं दोस्तों मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों, आपकी राशि से चंद्रमा एकादश भाव में रहेगा। आज देखा जाए तो आपके लिए चंद्रमा बहुत ही खूबसूरत दिन बनाएगा। आज के दिन आपको परेशानी तो खास नहीं होगी, लेकिन बात बात पर पार्टनर नाराज हो सकता है, इसलिए जो भी बोलें संभल के बोलें। तो आज के दिन वैसे तो प्रेम संबंध मजबूत होंगे और काफ़ी खुशियां लेकर आने वाला समय रहेगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में थोड़ा सा आपके पार्टनर का चिड़चिड़ा स्वभाव हो सकता है। बात करने में आराम से, शांति से बात करें, इस चीज़ का विशेष ख्याल रखें।
आज के दिन आपको बहुत हद तक किसी प्रकार से अपने पार्टनर पर शक करने से बचना है या पार्टनर पर आरोप लगाने से बचना है। पार्टनर पर ऐसा कुछ ना बोलें जिससे कि उन्हें बुरा लग जाए। ये स्थितियां आपके लव राशिफल की थी। मेष से लेकर मीन पर्यंत बारह राशियों का राशिफल बताया। अगर आपको यह राशिफल पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें। साथ ही साथ आपकी लव लाइफ में कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप हमारे डेली लव टिप्स किया कीजिए और आज के दिन जो परेशानी आपको उत्पन्न होंगी उसको भी हमारे लव टिप्स पूरी तरह से नष्ट कर देते हैं, इसलिए रोज़ाना लव टिप्स जरूर किया कीजिए। उसके साथ साथ इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।